अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज है 9 जून और kuwait से कुछ लेटेस्ट अपडेट है, देख लेते हैं। kuwait से दोस्तों जो पहली अपडेट है यहाँ पे biometric टेस्ट को लेकर के है। जो लोग भी अगर biometric टेस्ट करवाना चाहता है तो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से लेटेस्ट अपडेट दिया गया है कि biometric टेस्ट बिना अपॉइंटमेंट का नहीं होगा। biometric टेस्ट करवाने के लिए दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का मट्टा प्लेटफॉर्म करके एक है, उनके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का जो वेबसाइट है वहाँ पे जाने के बाद आपको डेट बुक करना है, उस हिसाब से आपको वहाँ पे जा कर के biometric टेस्ट अपना कंप्लीट करना है। नहीं तो दोस्तों बिना अपॉइंटमेंट का आप नहीं करवा सकते हो, क्योंकि दोस्तों सभी को मालूम है कि kuwait एयरपोर्ट के अंदर अभी नया biometric सिस्टम चालू किया गया है। जो लोग भी सफ़र जाते हैं उनको ज़रूरी है कि biometric सिस्टम कंप्लीट करवाना है, जिनके बाद वो सफ़र जा सकते हैं। kuwait से अगली अपडेट दोस्तों, kuwait के अंदर पिछले दिन भी the public authority man power की तरफ से कैंपेन चला गया है, जिनके दौरान दोस्तों यहाँ पे टोटल 30 प्रवासी को पकड़ा गया है। इसके अंदर आर्टिकल 18 यानी कि 18 नंबर वीज़ा वाले भी हैं, जो कि उनका वीज़ा एक्सपायर था, कंपनी का वीज़ा था और काफ़ी लॉन्ग टाइम से एक्सपायर था। जलीब अल सुएक के अंदर वो लोग काम करते थे। उनके अलावा दोस्तों 14 प्रवासी ऐसे हैं जिनका आर्टिकल 20 था, यानी कि 20 नंबर वीज़ा, जो कि खादिम का वीज़ा होता है, घरों पे काम करने वाला, लेकिन ये लोग बाहर काम करते थे, दुकान वगैरह पे काम करते थे। आर्टिकल 20 को लेकर के, जो कि अलाउ नहीं है, जिनके पास दोस्तों टोटल यहाँ पे 30 प्रवासी को पकड़ा गया है जलीब अल सुएक से मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर की तरफ से। तो दोस्तों इनका जो कैंपेन है वो अभी भी कंटिन्यू है, खासतौर से उन सभी प्रवासी के लिए जो लोग भी kuwait के अंदर इलीगल है। कभी भी कहीं पे भी दोस्तों इनका कैंपेन शुरू हो सकता है इलीगल प्रवासी के लिए। kuwait से सभी अपडेट के लिए दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों kuwait से अगली अपडेट तक।